Hi friends assalamualaikum welcome back to my YouTube channel. मैं हूं हिना और आप देख रहे हैं HKI KITCHEN VLOGS। तो अभी बज रहे हैं सुबह के दस और संडे है आज। मेहमान भी आने वाले हैं घर पर हमारे, जैसे कि लास्ट वीडियो में मैंने बताया था आप लोगों को कि मेहमान आने वाले हैं। मेहमान मेरे mayke से आने वाले हैं, तो उसी की तैयारी में लगी हूँ सुबह से। तो देखिए पानी मैंने भर लिया है बॉटल में और बर्तन भी पड़े हैं। तो बर्तन वाले आंटी तो आएंगे, लेकिन ज़्यादा बर्तन उनके लिए नहीं रखेंगे, बहुत ज़्यादा होते हैं ना मेहमान आते हैं तो। इसके लिए जैसे जैसे बर्तन निकलते जाएंगे ना वैसे वैसे मैं वॉश करते जाऊँगी और खाने के बाद के बर्तन उन्हें देंगे। और बाहर बहुत तेज़ बारिश हो रही है, बिजली के साथ जो बारिश होती है ना वो हो रही है। आवाज़ भी आप लोगों को आती होगी बिजली की, बिजली कड़कने की। और गैस पर मैंने रख दिया है बिरयानी बनने के लिए। देखिए तो बिरयानी को मैंने एक दिन पहले ही मैरिनेट करके रखा था, बिरिस्ता वगैरह सब एक दिन पहले ही मैंने बना कर रखा था। तो आसानी होती है ना जब मेहमान आते हैं तो बहुत आसानी होती है, फटाफट से खाना बन जाता है, ज़्यादा समय नहीं लगता है। और दोपहर के लिए खाना मैं बना रही हूँ, दोपहर में आने वाले हैं ना मेहमान, इसके लिए दोपहर के लिए खाना बना रहा है। अभी तक तो आए नहीं है वो लोग। तो बिरयानी मेरी बन रही है, इसे कवर करके मैं रख दूँगी। और देखते हैं शेरियार को भी नाश्ता कराना है।
शेरिया, शेरी ब्रश नहीं करना है, नाश्ता नहीं करना है तुमको? हाँ बुखार है, बुखार है नहीं, बुखार तो नहीं है अभी तो दवाई भी खा लेना, फिर भी एक बचा है ना, हाँ वो खा लेना दवाई तो ठीक हो जाओगे। मेहमान आने वाले ना आज?
हाँ, नानी।
नानी आएगी और कौन आएगा?
खाला।
खाला लोग आएंगे, नानी आएगी। तो जल्दी जल्दी तैयार हो जाओ, रेडी हो जाओ, आएंगे अभी वो लोग। हाँ ठीक है ना, जल्दी से ब्रश करो, नाश्ता करो, दवाई खाओ। उसकी तबीयत ठीक नहीं थी ना इसके लिए।
और आप देख सकते हैं पर्दे भी मैंने चेंज कर लिए हैं। ये पर्दे का जो हुक है ना वो खुल नहीं रहा था, मैंने आप लोगों को बताया था वीडियो में कि खुल नहीं रहा था। तो अरकान के जो डैडी हैं ना उनसे मैंने पर्दे चेंज करवाए हैं। जितने भी बेडरूम्स हॉल है उसके सबके पर्दे हम लोगों ने चेंज किए हैं। तो देखिए पर्दे, वाइट पर्दे मैंने लगाया है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। और बारिश थोड़ी सी रुक गई है, धूप आ रही है हल्की हल्की देखिए। तो चलिए किचन में चलते हैं, क्योंकि मैंने बिरयानी रखी है ना बनने के लिए और राइस भी मैंने साइड में रख दिया था बॉईल होने के लिए। शेरिया चलो फटाफट से ब्रश भी करना है और ये लोग भी इंतज़ार कर रहे हैं देखिए मेहमानों का। तो मैं किचन में आ चुकी हूँ फ्रेंड्स, और राइस मैंने जो बॉईल होने के लिए रख दिए थे ना उसे मैंने छान लिया है छन्नी से। तो राइस हमारे रेडी हो चुके हैं, बस लेयरिंग करना बाकी है। और मसाला देखिए, ये बिरिस्ता जो है ना मैंने रात में बना कर रखा था, क्योंकि एक दिन पहले मैं बना कर रखती हूँ। तो वो भी वीडियो मैंने शेयर किया था आप लोगों के साथ, नहीं देखा है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप जाकर देख सकते हैं। और बिरयानी की फुल रेसिपी भी मैं शेयर की हूँ आप लोगों के साथ, तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, वो भी देख लेना, क्योंकि इसमें फुल रेसिपी नहीं बताई है ना मैंने बिरयानी की। तो मेहमान आ रहे हैं तो इसके लिए फुल रेसिपी बताना पॉसिबल नहीं था, इसके लिए लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप जाकर देख सकते हैं। और प्याज जो है ना फ्राई की हुई वो मैंने इसमें ऐड कर दी है। और ये सबसे लास्ट स्टेप होता है बिरयानी का। अब ये प्याज डालने के बाद ना पूरा पानी सोख लेगा, इसे कवर करके मैं लो फ्लेम पर छोड़ दूँगी।
और यहाँ पर अरकान की हो रही है सर की मालिश, ऑयलिंग कर रही हूँ इसके बालों में। बाल देखिए माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं, लेकिन ध्यान नहीं रखता है अपने बालों का। तो वही तेल लगाऊंगी तो आधे घंटे बाद नहा लेगा ये, तब तक मेहमान आ जाएंगे। तो अभी फ्रेंड्स टाइम हो रहा है शेरियार की दवाई का। तो शेरियार आज आप लोगों को बताएगा कि दवाई किस तरीके से खाई जाती है, खासतौर पे जिन लोगों को डर लगता है दवाई खाने से, तो इस तरीके से आप खा सकते हैं। तो ये सब चीजें लेकर बैठनी है आप लोगों को। ये है पानी, ये क्या है, दवाई, और ये है चीनी, शक्कर।
दवाई, शक्कर।
तो सबसे पहले क्या करना है, जल्दी जल्दी बोलो, चलो
सबसे पहले पानी पीना है।
पियो पियो, बताओ जिन लोगों को डर लगता है वो लोग इस तरीके से खा सकते हैं। उसके बाद दवाई, ये गई सीधा मुंह में, और उसके बाद चीनी। तो ये हो गई दवाई खाकर, हो गई ना, ये हो गया दवाई खाकर शेरियार का। तो जब भी हम दवाई खाते हैं इसी तरीके से सब चीजें लेकर बैठते हैं, दवाई, पानी, चीनी, और फिर दवाई खाई जाती है। डन। <laughs> चलो सब उठाओ अभी फटाफट, मेहमान आने वाले।
तो शेरियार को दवाई पिलाने के बाद मैं किचन में आई थी फ्रेंड्स, और जो बॉईल करके मैंने रखा था ना राइस ड्रेन करके, तो उसकी मैंने लेयरिंग की है। देखिए मसाला भी मेरा पक चुका था, तो बिरयानी की मैंने सजावट की है और बिरयानी माशाल्लाह बहुत ही अच्छी लग रही है मेरी। तो इसे मैंने दम पर रख दिया है और बचे हुए जो राइस थे ना वो साइड में छोटी सी डेगची में दम पर रख दिए हैं। और किचन की हालत मेरी देख सकते हैं आप। तो इसी तरीके का किचन होता है ना जब भी बिरयानी बनाते हैं, मेहमान आते हैं तो, तो मेरा भी इसी तरीके का हुआ है। तो इसे फटाफट से हम क्लीन करते हैं और मेहमान भी आने ही वाले हैं जस्ट। तो बर्तन भी मैं धो लूँगी, ये नहीं दूँगी आंटी को मैं, ये भी धो लूँगी फटाफट से। और ये वाला जो चिकन है ये, तो ये केटरर्स को हमने दिया था बनाने के लिए, भटियारी को, तो वो भी बन के आ चुका है, गर्म ही है, तो इसे भी मैंने रख दिया है साइड में। और डिनर सेट के प्लेटें भी मैंने निकाल दी है और बेल भी बज चुकी है, मेहमान आ चुके हैं, तो जाते हैं हॉल में। तो मेहमान आकर काफ़ी टाइम हो चुका था फ्रेंड्स, मतलब आधा घंटा हो चुका था। बातचीत भी हमारी हो चुकी है, काफ़ी गपशप हमने लगाए बैठकर, और खाने का टाइम भी हो चुका था ना, भूख भी लगी है, तो मैं दस्तरखान बिछा रही हूँ देखिए, और खाना लगा रही हूँ यहाँ पर। और यहाँ पर बैठ रहे हैं मेहमान खाने के लिए। यहाँ पर बैठे हैं साइड में मेरे चाची, क्योंकि मैं कैसे मेरे मेहमान हैं ना, तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया है। ये साइड में बैठे हैं मेरे चाची हैं, चाची जान, चाचा का मेरे इंतकाल हो चुका है। और उनके सामने ही जो बैठे हैं ब्लैक ड्रेस में ब्लू दुपट्टे में, वो है मेरी कज़िन चाची की बेटी।
तो वो भी आए हैं, बहुत दिनों बाद आए हैं तो बहुत अच्छा लगा। और उनके बाजू में बैठे हैं मेरी फूफी की लड़की, तो उनसे भी ज़रूर मिलवाएंगे आपको बाद में। तो वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। और यहाँ पर बैठे हैं ईदू और किटी, वो देख रहे हैं क्या हड़बड़ मची हुई आज कि मेहमान भी आ रहे हैं, खाना भी बन रहा है, पता नहीं क्या हो रहा है। और यहाँ पर मैं बिरयानी निकाल कर दे रही हूँ उन लोगों को, स्टार्टर मैंने दे दिया है, बिरयानी भी निकाल कर दी हूँ। लेकिन अभी और बता रही हूँ आप लोगों को कि इस तरीके से बिरयानी निकाली जाती है। काफ़ी लोगों को आता नहीं है ना, तो अलग अलग दो डिशेस बनानी होती है, तो मसाला एक डिश में और राइस एक डिश में। इस तरीके से बिरयानी निकालोगे ना तो परफेक्ट आप मेहमानों को दे पाओगे। और यहाँ पर माशाल्लाह माशाल्लाह मेहमान खा रहे हैं खाना, सब लोग बैठे हैं, मम्मी भी बैठे हैं, बच्चे लोग मतलब जितने पॉसिबल हो सके उतने लोग बैठ गए हैं, बचे हुए हम लोग जो है वो बाद में बैठे हैं खाने के लिए। तो देखिए खाना खा रहे हैं। और ये जो ब्लैक ड्रेस में बैठे हैं सामने वो मेरी फूफी की लड़की है। कैमरे के सामने आने में शर्मा रहे थे, नहीं आ रहे थे, लेकिन फिर भी मैंने ले लिया है। देखेंगे वो वीडियो में तो पता नहीं क्या बोलेंगे, लेकिन ले लिया मैंने, फिर भी ले लिया। और मेरे गांव के जितने भी लोग हैं सबको मैं लूँगी, जब दिवाली की छुट्टी में जाऊँगी ना तो सबको मैं लूँगी, सबसे इंट्रोड्यूस कराऊँगी। और शेरियार का खाना भी हो चुका है, देखिए अरकान भी खा रहा है। और अभी एंड में हम बैठे खाना खाने के लिए, तो देखिए इस तरीके का स्टार्टर हमने बना के मंगवाया था केटर से, तो बहुत ही अच्छा बना था, बहुत यम्मी था, सब लोगों को बहुत पसंद आया। तो देखिए इस तरीके का चिकन था, ग्रेवी के साथ था, हल्की हल्की जो ग्रेवी होती है ना शेजवान चिकन, वो था। तो सब लोगों को बहुत पसंद आया। और यहाँ पे शेरियार फिर से बैठा था खाने के लिए, चिकन उसे फिर से खाना था तो उसे मैं खोल कर दे रही हूँ। तो देखिए लेग है ये, तो सबको बहुत पसंद आया खाना, बिरयानी भी पसंद आई और चिकन वगैरह जो भी चीज़ें मैंने बनाई थी सब बहुत पसंद आया। और और सब लोग बैठे हैं अभी बात करने के लिए, बातचीत कर रहे हैं। और हम यहाँ पर जो बचे हुए लोग थे वो खाना खा रहे हैं, तो मम्मी से बातचीत कर रहे हैं। मम्मी के भी mayke वाले ही है ना, मेरे ही नहीं है, मम्मी के भी mayke वाले हैं वो, क्योंकि मम्मी जो है मेरी फूफी ही है, तो वो हिसाब से मेरे mayke वाले और मम्मी के mayke वाले सेम सेम होते हैं ना, इसके लिए। और यहाँ पे बिरयानी भी मैं खा रही हूँ देखिए। तो एंड में बैठते हैं ना तो सुकून से खाना खाया जाता है। स्टार्टिंग में मेहमानों को पहले खिला लो और फिर बाद में एंड में हम बैठते हैं खाना खाने के लिए, तो सुकून से खाया जाता है। या मेहमानों को सर्व करें या खुद खाए, ऐसे प्रॉब्लम होती है ना। तो अभी मेहमान तो बैठे हैं फ़िलहाल एल्बम देखते हुए, शादी की एल्बम, तो वो मैंने शूट नहीं किया है। अब यहाँ पर मैं किचन में आई हूँ क्योंकि पाँच बजे का टाइम हो रहा है और चाय तो नहीं पिए वो लोग, तो वो बोले falooda ही दे दो, तो falooda मैं सर्व कर रही हूँ। falooda भी मैंने एक दिन पहले ही बनाया था, तो वो वीडियो मैंने शेयर किया था आप लोगों के साथ। instant falooda बनाया था, बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आया सब लोगों को। तो देखिए वही दे रही हूँ मैं उन लोगों को।
बहुत ही फटाफट बन जाता है अगर मेहमान आते हैं तो इस तरीके से इंस्टेंट चीज़ें बनाई जाती है, क्योंकि टाइम नहीं रहता है ना हम लोगों के पास, तो फटाफट बन जाता है। बस दूध को बॉईल कर लो और ये पैकेट उसमें डाल दो और बना लो। सब्ज़े के बीज कुछ मैंने ऐड किए थे उसमें, तो बहुत ही अच्छा लगा सब लोगों को। और यहाँ पे आ, स्टील के गिलास में मैं दे रही हूँ बच्चे लोग को, क्योंकि बच्चे लोगों को कांच के गिलास में देना काफ़ी रिस्की रहता है ना, इसके लिए स्टील के गिलास मैंने निकाले हैं, तो सब बच्चों को इसी में falooda दूंगी, क्योंकि बहुत सारे ग्लासेस उन्होंने तोड़ दिए हैं। अब बच्चे लोग को मैं दे रही हूँ falooda यहाँ पर। और मेहमान जो मेरी चाची बहनें मेरी जो है आई हुई वो बैठे हैं ना, तो वो लोग अभी जाएंगे मेरी फुप्पी के यहाँ पर, क्योंकि मेरी एक फुप्पी का घर भी है यहाँ पास में ही। तो गांव से लोग आते हैं ना तो मतलब जल्दी जल्दी नहीं आती, काफ़ी सालों बाद, सालों बाद कह लो, महीनों बाद कह लो, इतने दिन बाद आते हैं ना, तो सबसे मिलना ज़रूरी रहता है, नहीं तो नाराज़ भी हो जाते हैं ना सब लोग, पता तो चल ही जाता है। अब यहाँ पर जा रहे हैं ये लोग, तो अच्छा नहीं लगता है जब मेहमान आते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जब चले जाते हैं तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। काफ़ी सालों बाद आते हैं इसके लिए। तो अभी ये लोग सब जा रहे हैं मिलकर। तो मेहमान चले गए हैं फ्रेंड्स, और ईदू किटी को मिल गया है पूरा घर खाली, तो वो लोग यहाँ पे खेल रहे हैं। तो वीडियो अगर आज की पसंद आती है तो please give me a big thumbs up, और चैनल पर नया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी या vlog के साथ। तब तक दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।